हेलो दोस्तों, फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi STUDY पे। दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग यहां पर कि जो आपका पासवर्ड है उसको रीसेट कैसे करना है, चूँकि आपको पता है कि आपके ईमेल पे एक ओटीपी आया होगा और उस ओटीपी को दोबारा से आपको जनरेट करना पड़ेगा। Then उसके बाद जो आपका पासवर्ड है वो चेंज होगा, तब जा कर के उस पासवर्ड को यहाँ पे जब आप लोग उस पासवर्ड को आके जब यहाँ पे आप लोग फिल करोगे, enter the one time password पे, यहाँ पे उस पासवर्ड को जो नया आप लोग बनाओगे उसको फिल करोगे और कैप्चा डाल के रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के तब आपका फॉर्म खुलेगा और फॉर्म खुलने के बाद तब आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे। चलिए दोस्तों, यहाँ पर देखते हैं हम लोग कि कैसे हमको आखिर उसको चेंज करना है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे नीचे नीचे दिया गया है कि रीसेंट और forget one time password slash registration number. आपको बेसिकली इस पर क्लिक कर दें। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का पेज ओपन होगा और इस प्रकार के पेज में आ जाएंगे। तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है recent UP TET 2021 registration number and OTP, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमको फिल क्या करना है, यहाँ पे आपको कैंडिडेट नेम फिल करना है, मदर्स नेम फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और जो आपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर किया है, जो आपने वो यूपी टेट का फॉर्म अप्लाई करते टाइम जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर यूज किया था उसको यहाँ पर आपको फिल करना है। ईमेल आईडी जो आपने डाली थी उसको फिल करना है। इस कैप्चे को आपको फिल करना है और कैप्चे को फिल करने के बाद उस कैप्चे को फिल करने के बाद रीसेंट रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे एक नया मेल चला जाएगा। यूपी टेट की तरफ से, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से आपके वहाँ पे एक मेल चला जाएगा। वहाँ पर सेम आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, mother name, date of birth, ये सारी डिटेल आपकी वहाँ पर रहेंगी। नीचे आपका जो ओटीपी है वो भी वहाँ पर वन टाइम पासवर्ड रहेगा। जैसे ही वन टाइम पासवर्ड रहेगा उसके बाद उस वन टाइम पासवर्ड को आपको कहाँ फिल करना है वो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। तो जब आपके फ़ोन में ओटीपी आ जाएगा तो यहाँ पे आपको आना है रजिस्ट्रेशन नंबर पे, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिर से वहीं आना है और यहाँ पे आने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है और आपको ओटीपी जो आपका ओटीपी मेल पे आया हुआ है सेम उसी ओटीपी को लेकर के और यहाँ पर इंटर वन टाइम पासवर्ड जहाँ लिखा हुआ यहाँ पर इसको फिल कर देना है। जैसे आप यहाँ पे फिल करेंगे नीचे आपको कैप्चा मिलेगा, इस कैप्चे को यहाँ पर आपको फिल करना है और कैप्चे को फिल करने के बाद आपको नीचे जो लॉगिन का बटन दिया गया है उस लॉगिन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर वन टाइम पासवर्ड जो आपके आया हुआ है उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी देर राउंडिंग होगा, थोड़ा सा लोड लेगा, प्रोसेसिंग होगा। उसके बाद हमारा जो नया पेज ओपन होगा वो किस प्रकार का पेज ओपन होगा, होगा अभी ओपन होने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर candidate change your OTP password UP TET इक्कीस यहाँ पर दिया गया। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो वन टाइम पासवर्ड पिन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको जो आपके ईमेल पे पिन गया था, जो आपने अभी शुरुआत में डाला हुआ था, उसको यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। उसको यहाँ पे फिल करना है और उसको फिल करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको देख रहे हो ना, आपको न्यू पासवर्ड और चेंज न्यू पासवर्ड, यहाँ पर आपको नया पासवर्ड डालना है और उसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्म न्यू पासवर्ड डालना है। जैसे मान लीजिए आपका नाम राम है तो आपको राम का आर बड़ा होना चाहिए, ए स्मॉल होना चाहिए, एम स्मॉल होना चाहिए, उसके बाद एट the rate, उसके बाद चाहे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिए या फिर 2021 लिख दीजिए, कोई भी सन लिख दीजिए, आपको याद होना चाहिए बस। तो इस तरह से आपको अपना पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड में क्या होना चाहिए, जैसे मान लीजिए आपका नाम राम है तो राम एट the rate 2021 या 1999 या अपनी डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी आप फिल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने पासवर्ड जनरेट कर दिया है, ओटीपी भी फिल कर दिया है, नया पासवर्ड मैंने बना दिया है और सबमिट के बटन पे क्लिक कर दिया है। सबमिट में, सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर सेव पासवर्ड पूछेगा तो आपको यहाँ पर सेव कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमको क्या करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और एंटर वन टाइम पासवर्ड और उसके बाद एंटर कैप्चा पे कैप्चा जो है उसको फिल करना है, ठीक है। तो हमारा पासवर्ड जो है वो चेंज हो चुका है। अब आपको काम एक करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। यहाँ पर आपको वन टाइम पासवर्ड, आपको वो वन टाइम पासवर्ड नहीं डालना है जो आपके मेल पे आया है, जो आपने चेंज किया, जो मैंने आपको बताया। जैसा कि राम, अगर आपने Ram at the rate one two three डाला है तो यहाँ पर आपको उस पासवर्ड को आप अपने नाम के हिसाब से कुछ भी पासवर्ड डाल सकते हो। तो यहाँ पर उस पासवर्ड को यहाँ पर फिल करना है और कैप्चे को फिल करना है। उसके बाद तुरंत आपका यूपी टेट का जो रजिस्ट्रेशन है नंबर है उसकी मदद से आप अपना यूपी टेट का एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर पाएंगे। सबसे आसान तरीका है दोस्तों ये पासवर्ड चेंज करने का, ठीक है। तो देखिए इस वीडियो को दोस्तों हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त मित्रों के साथ शेयर करें तो कि, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे लोग परेशान हैं जिनका पासवर्ड चेंज नहीं हो पा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है उनको चेंज करने में पासवर्ड, तो यहाँ से आप लोग इस वीडियो के माध्यम से आप लोग पासवर्ड जो है वो चेंज कर सकते हो, जिसके आप, जिससे आप अपने हिसाब से फ़ोन से भी अपना जो है डाउनलोड कर पाओगे यूपी टेट का एडमिट कार्ड, जो कि मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको यूपी टेट का एडमिट कार्ड फ़ोन से डाउनलोड करना लाइव प्रूफ दिखाया था। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर किसी प्रकार की क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर बताना। जय हिंद, वंदे मातरम।